नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। राज्य में कोरोना संक्रमण कम होने के बाद पाबंदियों में छूट मिलने की संभावना बढ़ गई है। कोरोना की मौजूदा स्थिति को लेकर मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता में शुक्रवार को समीक्षा बैठक हुई। इसमें कहा गया कि राज्य में संक्रमण दर अब एक फीसदी से भी कम हो गई है। बैठक में पाबंदियों में छूट देने की रूपरेखा तैयार की गई। इस पर शनिवार को क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में अंतिम निर्णय लिया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक बैठक में सहमति बनी कि 6 फरवरी के बाद नाइट कर्फ्यू हटाया जा सकता है। साथ ही पार्क, मॉल समेत अन्य पहले की तरह खोले जा सकते हैं। स्कूल-कॉलेज व अन्य शिक्षण संस्थानों का भी खुलना तय माना जा रहा है। हालांकि स्कूलों को लेकर अभी इस बात को लेकर मंथन जारी है कि क्लास एक से बारह तक या क्लास छह से बारह तक खोला जाए। संभावना है कि सरकार फिलहाल छह से ऊपर तक की कक्षाओं को शुरू कराने की इजाजत दे दे और फिर पंद्रह दिन बाद एक से ऊपर तक की कक्षाओं को खोल दिया जाए। बता दें कि पहले से जो कोरोना प्रोटोकॉल जारी किया गया उसकी डेडलाइन 6 फरवरी को पूरी हो रही है। इसी दिन सरकार अंतिम फैसला करेगी। कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर का प्रकोप पिछले दिसंबर महीने में Bihar में शुरू हुआ था। इसके बाद बिहार सरकार ने 30 दिसंबर को राज्य के सभी स्कूल-कॉलेज, कोचिंग संस्थान के अलावा धार्मिक संस्थानों को एहतियातन बंद करने का फैसला किया था। सरकार द्वारा जारी प्रतिबंध अगला 6 फरवरी तक जारी है। इसी बीच राज्य में कोरोना संक्रमण दर तीन दशमलव छह सात फीसदी से घटकर जीरो दशमलव तीन फीसदी पर आ गई है। प्रतिदिन के संक्रमण के मामले 500 से लेकर 700 के बीच सीमित हो गए हैं। दूसरे राज्यों में भी नाइट कर्फ्यू हटा दिया गया है और स्कूल-कॉलेज भी खोलने का फैसला किया गया है। मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने कहा कि शुक्रवार को बैठक हुई है, हालांकि इसमें कोई अंतिम निर्णय नहीं लिया गया। शनिवार को निर्णायक बैठक होगी। यह तय है कि तमाम छूटें मिलने के बाद भी कोरोना नियमों का सख्ती से पालन के लिए भी सरकार आदेश निकालेगी। इसके तहत रेस्टोरेंट, पार्क, मॉल समेत अन्य सार्वजनिक स्थानों पर सोशल डिस्टेंसिंग के पालन को लेकर हिदायत दी जा सकती है। मास्क पहनने पर जोर अब भी जारी रहेगा।